पहला ट्रेड हमको यहां मिल गया, दूसरा ट्रेड हमको पुट का यहां मिल गया। यहां से आप पुट खरीदेंगे तो यहां पर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। जब तक कोई नया सिनेरियो नहीं बनेगा तब तक बाजार इन्हीं वैल्यूज के बीच में ट्रेड करता रहेगा। लेकिन सभी को नमस्कार है, सभी को अभिनंदन है। कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। इस series में हम बहुत सारी बातें करते चले आ रहे हैं और ये option chain की इंडिया की सबसे बड़ी series है। आज हम बात करेंगे कि भैया ट्रेड कैसे लें, कॉल पुट कॉल पुट। आप कहेंगे series के नौ वीडियोस हो गए, अभी तक ट्रेड लेने की बात नहीं आई। तो आज ट्रेड लेने की बात हम लोग करने वाले हैं कि कहां से ट्रेड अपना इनिशिएट करना है और कहां पे खत्म करना है। आज मैं बात करने वाला हूं, हमने सपोर्ट सीख लिया, हमने रेजिस्टेंस सीख लिया, हमने सीख लिया कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे स्ट्रांग होते हैं, कैसे वीक टुवर्ड्स टॉप होते हैं, कैसे वीक टुवर्ड्स बॉटम होते हैं। तो आज मैं बात करने वाला हूं किस चीज की, आज मैं बात करने वाला हूं chart ऑफ एक्यूरेसी की। Chart of accuracy basically होता क्या है और chart of accuracy कैसे काम करता है बाजार में। ये पूरा का पूरा जो बाजार होता है, ये पूरा का पूरा बाजार प्रेशर्स पे काम करता है। प्रेशर, बायर और सेलर का प्रेशर, एक तरफ से बायर पुश करेगा, एक तरफ से सेलर पुश करेगा। इसके लिए मैं आपको बड़ा एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। सिंपल एग्जांपल कैसा होता है, एक साइंस एग्जांपल है। साइंस एग्जांपल कैसा होता है कि भाई एकदम सीधी सी बात है कि अगर आप ट्रेड करने जा रहे हैं और ट्रेड करने गए और आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है बाजार में कि भैया कॉल लेके पुट, बाजार रेजिस्टेंस से रिवर्स होगा कि सपोर्ट से रिवर्स होगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको तुरंत भाग के जाना पड़ेगा बाजार। बाजार जाके आप खरीद के ले आइए एक अगरबत्ती का पैकेट, और अगरबत्ती का पैकेट <laughs> पूजा नहीं करनी है, उसकी अगरबत्ती निकाल निकाल के जला लीजिए। और दूसरी बात, उसके बाद जो उसका पॉलीथीन बचता है, तो पॉलीथीन कैसी साइज होती है, ये पॉलीथीन, इसको दोनों तरफ से पैक कर लीजिए, सील कर लीजिए और इसमें भर दीजिए पानी। पानी भरने के बाद ये पूरा पानी भर दीजिए। पानी भरने के बाद ये दोनों तरफ से सील कर लिया आपने। एक तरफ इसके लिख लीजिए आप सपोर्ट, ये मैंने लिख दिया सपोर्ट, और दूसरी तरफ इसके आप लिख लीजिए रेजिस्टेंस, ये मैंने लिख दिया रेजिस्टेंस। अब ये आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस किन किन कंडीशंस में ब्रेक होगा, किन किन कंडीशंस में नहीं ब्रेक होगा, ये पूरी की पूरी chart of accuracy इसी पे बता देगी। ये एक एक्सपेरिमेंट आपको बता देगा कि बाजार किस तरफ जाएगा, और ये एक्सपेरिमेंट यकीन मानिए करके देखिएगा। करना क्या है इसमें, आपको सपोर्ट लिख दिया, रेजिस्टेंस लिख दिया, इसको बढ़िया इसको सील कर लीजिए दोनों तरफ से कि ये ब्रेक ना होने पाए, फटने ना पाए और पानी एक तरफ से निकलने ना पाए। अब आपका सपोर्ट भी स्ट्रांग हो गया और आपका रेजिस्टेंस भी स्ट्रांग हो गया। आपको कुछ भी नहीं करना है, आप सिंपली इसको शेक करिए, शेक करिए, नॉर्मली इसको शेक करिए। अब आप मुझे बताइए, क्या ये पानी किसी भी तरफ से ब्रेक करके निकल सकता है क्या? नहीं निकल सकता। और जोर से शेक करिए, निकल सकता है क्या? नहीं निकल सकता। यानी कि अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस स्ट्रांग है, दोनों अपने आप में स्ट्रांग है, तो आपका बाजार जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस से हमेशा रिवर्स होता रहेगा, हर बार रिवर्स होगा, और ये रिवर्सल्स आपको पैसा बना के दे सकते हैं। और यही है chart of accuracy का सिनेरियो नंबर वन।
chart of accuracy का सिनेरियो नंबर वन ये कहता है, इसके नाइन सिनेरियो से नाइन सिनेरियोज को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। वन सिनेरियो में ही डिफरेंट डिफरेंट कई सारे सिनेरियो है, उसको उसको भी मैं एक्सप्लेन करते हुए चलूंगा। ये पहला सिनेरियो है जिसमें हम लोग बात करते हैं अगर सपोर्ट स्ट्रांग हो और रेजिस्टेंस स्ट्रांग हो तो बाजार इसी सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेवल करेगा, यानी कि इसके एक्सटेंशन से हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन लेकिन क्या, लेकिन जो भी है वो मैं बताऊंगा आपको वीडियो के अगले पार्ट में, अभी बताता हूं जब हम लोग पहले सपोर्ट रेजिस्टेंस तो देख लेंगे तब। तो तब तक के लिए वीडियो आपको देखते रहना जरूरी है। अब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के लिए हम लोग हिस्टोरिकल डेटा में चलते हैं। एक पर्टिकुलर दिन जो मुझे याद है उस पर्टिकुलर दिन पे चलते हैं और देखने और समझने की कोशिश करते हैं। हिस्टोरिकल डेटा में हम लोग चलते हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त की एक्सपायरी थी और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को रेजिस्टेंस भी स्ट्रॉन्ग था और सपोर्ट भी स्ट्रॉन्ग था। इस पर्टिकुलर डे को हम लोग नाइन फिफ्टीन एएम से देखने की कोशिश करते हैं। सुबह के वक्त अभी आप देख सकते हैं मॉर्निंग में नाइन नाइन सेवनटीन एएम पर, नौ बज के सत्रह मिनट पर हमको रेजिस्टेंस जो दिखाई दे रहा है सुबह सुबह, वो रेजिस्टेंस वीक टुवर्ड्स टॉप खुला हुआ दिखाई दे रहा है, सपोर्ट अपने आप में स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। ये आ रहा है लेकिन इन द मनी की तरफ आ रहा है तो इसको वीक टुवर्ड्स टॉप नहीं कहेंगे। ये मॉर्निंग का एकदम मॉर्निंग टाइम का टाइम है। लेकिन जैसे जैसे समय बीता, 9:17 से 9:19, 9:19 से 9:21 और 9:21 से 9:23, तो समय बीतने के साथ सपोर्ट अपने आप में स्ट्रांग हो गया जो कि 19,300 पर था, और रेजिस्टेंस अपने आप में वीक टुवर्ड्स टॉप यानी कि टॉप की तरफ कमजोर हो गया। ये एकदम सुबह की बात है, बाजार सपोर्ट के नीचे खड़ा है तो यहां से रेजिस्टेंस के ऊपर जाने की कोशिश करेगा। समय और बीता, 9:23 के बजाय हम लोग आ जाते हैं 9:30, 35 के आसपास और वहां देखने की कोशिश करते हैं कि तब तक बाजार कैसा दिखाई दिया। तो 9:35 तक आते आते रेजिस्टेंस भी देखिए अपने आप में स्ट्रांग हो गया। तो अब इस बाजार में सपोर्ट भी स्ट्रांग है और रेजिस्टेंस भी स्ट्रांग है और बाजार अब ऐसी जगह पर खड़ा है जहां पर हम दोनों तरफ से ट्रेड ले सकते हैं। एक बात का ख्याल रखना है, जब मॉर्निंग में मार्केट स्टार्ट हुआ था 9:15 एएम पर वापस से चल के मैं आपको दिखा देता हूं, जब मॉर्निंग में मार्केट स्टार्ट हुआ था नौ बज के पंद्रह मिनट पर, तो मार्केट की ओपनिंग प्राइस 269 थी, यानी कि 269 से बाजार ओपन हुआ है। और सपोर्ट हमारा कहां है? सपोर्ट 300 पर है। अगर इसका एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट देखें तो 266 है, यानी कि कैसे देखते हैं एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट? सपोर्ट के वॉल्यूम पर आप क्लिक करिए, जिस भी स्ट्राइक प्राइस के आप वॉल्यूम पर क्लिक करेंगे उसका एक्सटेंशन या डाइवर्जन दिखाई देगा आपको। तो मैंने सपोर्ट के वॉल्यूम पर क्लिक किया और जब मैंने सपोर्ट के वॉल्यूम पर क्लिक किया तो मुझे वैल्यू दिखाई दी 266, तो this is called extension of support. इसी तरीके से अगर आप रेजिस्टेंस के वॉल्यूम पर यहीं पर क्लिक करेंगे तो आपको एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस भी दिखाई दे देगा। तो रेजिस्टेंस के वॉल्यूम पर मैं क्लिक कर दूं तो मुझे 316 की एक वैल्यू दिखाई दे रही है जो एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस है।
तो अब मुझे मेरा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट और एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस मिल गया। 19,269 हो गया मेरा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट, 19,315 हो गया मेरा एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस, और 930 होते होते ये बाजार चूंकि स्ट्रांग हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये बाजार इन्हीं दोनों वैल्यूज के बीच में, इसी सपोर्ट और इसी रेजिस्टेंस के बीच में घूमेगा। अब वैल्यू देखिए बाजार की, अब बाजार की वैल्यू है 305। हमारा एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस कहां है? हमारा एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस अब थोड़ा सा बढ़ के 325, 26 हो गया है। तो इसका मतलब ये बाजार कहां पर है? अपने टॉप के आसपास है। इस टॉप पर पहुंचने के बाद 15 से 26, 15 दिखाई दे रहा था, 26, इस टॉप के आसपास पहुंचने के बाद बाजार क्या होगा? टूट जाएगा। कहां तक टूटेगा? सपोर्ट तक टूटेगा। फिर सपोर्ट से कहां तक आएगा? रेजिस्टेंस तक आएगा। फिर रेजिस्टेंस से कहां तक जाएगा? सपोर्ट तक जाएगा। जब तक कोई नया सिनेरियो नहीं बनेगा तब तक बाजार इन्हीं वैल्यूज के बीच में ट्रेड करता रहेगा। लेकिन, लेकिन का जवाब पहले ये दिखाता हूं, उसके बाद दूंगा कि लेकिन क्यों बोल रहा हूं मैं। तो अब ये डेटा आप प्ले करिए, ये देखिए बाजार 310। अब इसी दिन के हम लोग चार्ट्स पे भी चलते हैं। ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त का चार्ट, पर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त, यहां पर आप अब रेजिस्टेंस की एक लाइन खींच लीजिए। रेजिस्टेंस की लाइन हमारी 325 के आसपास खींचनी है जो हमने देखी थी, तो इसको हम लोग 325 के आसपास एक लाइन खींच लेते हैं। ये हो गया हमारा, ये लाइन हमने खींच दी। ये हो गया हमारा क्या? एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस। इस पे आप लिख लीजिए ये हमारा एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस है, EOR। तो ये EOR हमारा बाजार को ऊपर जाने से रोकेगा। इसी तरीके से अब हमको आना है एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट ढूंढना है। हमारा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट हमको पता है, हमारा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट कहां है? 265, 69 के आसपास, अभी 288, 90 आ रहा है। तो हमारी एक एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट की वैल्यू है, इसको मैं डेटा को प्ले कर दूंगा तो एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट की वैल्यू है। ये एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट भी यहां पर आप नीचे खींच लीजिए, मान लीजिए वैल्यू है 280, मोटा मोटा मैं खींच लेता हूं लाइन। ये हो गया हमारा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट। अब एक बात मुझे बताइए, सुबह में जो बाजार था वो एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से चला था और ये बाजार अपने एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस पर पहुंच गया। एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस से मार्केट रिवर्स होकर फिर से नीचे एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट पर पहुंच गया, बाजार और नीचे गिरा। इसीलिए मैं बोल रहा था लेकिन इसका नियम यह होता है कि जब रेजिस्टेंस और जब सपोर्ट अपने आप में एकदम स्ट्रांग हो, ऐसे केस में बाजार कहीं भी एक्स्ट्रा नहीं जा सकता।
एक एक बार रेजिस्टेंस और सपोर्ट की वैल्यू को ये डॉट टू डॉट हिट करेगा और आपको ट्रेड भी मिलेगा। यहां से आप पुट खरीदेंगे तो यहां पर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। लेकिन अगर मैं बात करूं तो पहली बार, फर्स्ट टाइम, ये पहली बार सपोर्ट को बाजार ने हिट किया, ये पहली बार रेजिस्टेंस को बाजार ने हिट किया, एक एक बार हिट कर लिया। जैसे ही एक एक बार हिट कर लेगा वैसे ही ये कमजोर पड़ना शुरू हो जाएगा। तो बाजार किसी न किसी एक तरफ या दोनों तरफ, आगे चल के मैं chart of accuracy 2.0 आपको सिखाऊंगा तो पता चलेगा किस तरफ, लेकिन अभी के लिए जान लीजिए, किसी न किसी एक तरफ या दोनों तरफ जाकर के एक डाइवर्जन अधिकतम एक्स्ट्रा हिट कर सकता है। यानी कि फर्स्ट टाइम जब आप ट्रेड लेंगे तो वो आपका सबसे सेफ होगा, दूसरी बार लेंगे तो स्लाइट रिस्की रहेगा। किस बात का रिस्क रहेगा कि अगर एक डाइवर्जन एक्स्ट्रा चला गया तो वहां पे आपको डर के इमोशंस में आके पोजीशन को स्क्वायर ऑफ नहीं करना है, बल्कि इंतजार करना है, और अगर मौका है तो एक बार एवरेजिंग भी करनी है और वापस से ऊपर चले आना है, ले लेना। अब हम देखते हैं, वापस से हिस्टोरिकल डेटा में आते हैं और वापस हिस्टोरिकल डेटा में देखते हैं कि एक डाइवर्जन नीचे कहने का मतलब क्या हुआ। अब ध्यान से बताइए, हमारा सपोर्ट कितना है, 300। अब 300 से एक डाइवर्जन नीचे मतलब EOS माइनस वन। अब 300 में से एक स्ट्राइक प्राइस कम कर दीजिए, तो कुछ लोग कहेंगे 350, नहीं कम करने को बोला मैंने, तो 250, तो 250 का डाइवर्जन आप चेक करिए। एक तो बाजार मैक्सिमम यहां तक नीचे गिर सकता है, 250 का डाइवर्जन मतलब 221, 222 की वैल्यू, और दूसरा अधिकतम बाजार 350 के डाइवर्जन तक ऊपर जा सकता है 384। तो अब आपकी फोर मैजिकल लाइंस में तीसरी और चौथी लाइन ड्रॉ हो गई। ये देखिए ये वैल्यू आ रही है। कई बार आप कहेंगे कि ये वैल्यूज कई बार डिफर करती हैं, 5-7 पॉइंट का डिफरेंस आएगा, उससे ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। वो क्यों आएगा? क्योंकि ये 1 मिनट स्नैपशॉट डेटा होता है, यानी कि हर एक मिनट में ये डेटा अपडेट होता है। जब आप लाइव मार्केट में देखते हैं, चूंकि यहां पर दो-दो मिनट पर हिस्टोरिकल में दो-दो मिनट पर अपडेट होता है, तो जब आप लाइव मार्केट में देखते हैं तो एक ही वैल्यू आपको कई बार दिखाई देती है, वही वैल्यू हमारी एक्सटेंशन होती है। तो यहां पर हमारा 250 का डाइवर्जन 220, 25 के आसपास की कोई वैल्यू है, तो हम यहां पर जाकर के एक लाइन नीचे खींच लेते हैं, वो लाइन हम लोग 225 के आसपास खींच लेते हैं। तो बाजार जो नीचे गिरेगा वो अधिकतम इसी लाइन तक गिरेगा, इस लाइन से नीचे नहीं गिर सकता ये बाजार। अब आप देख रहे हैं जब बाजार ने दूसरी बार इस सपोर्ट को हिट किया, पहली बार ईओआर और दूसरी बार ईओएस, तो दूसरी बार ये यहां पर हम लोग ईओएस कर देते हैं, ईओएस, तो ये हो गया हमारा ईओएस। तो दूसरी बार जब ईओएस को हिट किया मार्केट ने, ये पहली बार ईओएस को हिट किया, दूसरी बार यहां ईओएस को हिट किया, तो अधिकतम बाजार कहां तक जा सकता है? अधिकतम नीचे जाएगा तो ईओएस माइनस वन तक जाएगा।
अगर आपके पास मौका है, आपकी वैल्यू आ रही है, तो आप उस जगह से क्या कर सकते हैं, आप उस जगह से रिवर्सल ले सकते हैं। ये यूएस माइनस वन है, ये यूएस माइनस वन तक बाजार जाएगा और यूएस माइनस वन से वापस चलाएगा बाजार। तो ये हमारा यूएस माइनस वन हो गया। ऊपर भी जाएगा तो मैक्सिमम कहां तक जाएगा, यूआर प्लस वन तक जाएगा। तो आप चाहें तो यूआर प्लस वन की वैल्यू भी जाके 380 के आसपास खींच सकते हैं, जो हमने वैल्यू वहां पर क्लिक करके देखी थी। तो 380 के पास आसपास यूआर प्लस वन की वैल्यू खींच लीजिए। अगर बाजार ऊपर गया तो मैक्सिमम यहां तक ऊपर जाएगा। इससे ज्यादा आज के बाजार की रेंज नहीं है, इससे ज्यादा आज के बाजार की रेंज नहीं है। तो अब अगर हम नंबर ऑफ ट्रेड्स की बात करें तो पहला ट्रेड हमको यहां मिल गया, जो कि हम करेंगे नहीं क्योंकि बहुत सुबह है तो ट्रेडेबल नहीं है। दूसरा ट्रेड हमको पुट का यहां मिल गया जो हम ट्रेड करेंगे। कुछ लोग रिस्की लोग यहां पर हो सकता है कॉल खरीद लें, यहां से चार नंबर से आके एवरेजिंग कर लें और फिर पांच नंबर से पुट खरीद लें, और फिर छह नंबर से अगर आप कॉल खरीदे तो सात नंबर पर अगर आता तो एवरेजिंग करते, और फिर धीरे धीरे ये बाजार ऐसे ही कंसोलिडेट होता चला जाएगा। तो दिन में हमको एक या दो ट्रेड अधिकतम, उससे ज्यादा ट्रेड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम डॉट टू डॉट ट्रेड कर रहे हैं, एक वैल्यू का इंतजार कर रहे हैं, उस वैल्यू से ट्रेड कर रहे हैं। अगर आप दिन भर call put call put call put करेंगे तो बेसिकली ये आप लॉस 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 ही करेंगे। अगर आप एक वैल्यू का इंतजार करेंगे, हमने दो का इंतजार किया, यूआर आया, हमने ट्रेड लिया, तीन पर आया, प्रॉफिट बुक किए, बाहर हो गए। हम चार तक का वेट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि जाएगा कि नहीं जाएगा ये गारंटी नहीं है, तो लाइव मार्केट में पता चलेगा। बट द थिंग इज कि अगर तीन पर हमने कॉल खरीदा और फोर पर ये चली भी गई तो हमको क्या करना है, हमको सिंपली एवरेजिंग करके वापस से तीन पर आना है या पांच तक जाना है और हमारा पैसा मिल जाएगा, हमको कहीं नहीं जाएगा एक्स्ट्रा। अब आपका काम क्या है? आपका काम है LTP calculator ऐप को डाउनलोड करना, हिस्टोरिकल डेटा में जाना, स्टॉक्स हो, निफ्टी हो, बैंक निफ्टी हो, खंगालिए कौन कौन से दिन सपोर्ट या रेजिस्टेंस स्ट्रांग था और जित कितना स्ट्रांग था और बाजार कहां तक गया। ये आपको आपके इमोशंस पर काबू पाने में मदद करेगा। क्यों? क्योंकि हम गलतियां कहां करते हैं। हमने अगर तीन नंबर पर कॉल खरीद लिया तो गलती कहां करेंगे, फोर तक आते आते हम इमोशनली इतने ज्यादा ट्रैप्ड हो जाते हैं कि इस पोजीशन से बाहर हो जाते हैं। दूसरी गलती कहां करते हैं, थ्री पर हमने कॉल खरीद लिया, फोर तक आते आते हम ऑलरेडी चार बार एवरेजिंग कर चुके हैं और डर के हम बाहर हो जाते हैं। तो थ्री पर अगर हमने कॉल खरीदा तो पूरे चार का वेट करिए, मिला तो ठीक एवरेज करिए, नहीं मिला तो एवरेज करने की भी जरूरत नहीं है, आने दीजिए बाजार को, फाइव तक चला जाएगा। फाइव पर पुट खरीदा, अगर ऊपर चला जाता तो हमको इमोशनली ट्रैप नहीं होना है, सिंपली एवरेज करके वापस चले आना है। टू थर्टी के बाद कोई ट्रेड नहीं करना है, इस बात को याद रखिएगा। और जितनी बार ये सपोर्ट रेजिस्टेंस को मार्केट हिट करेगा उतनी बार ये बाजार क्या करेगा, उतनी बार ये बाजार जो है कि रिस्क बढ़ाता चला जाएगा आपका ट्रेड के मामले में। तो LTP calculator ऐप को फटाफट डाउनलोड करिए, आईओएस से या फिर एंड्रॉयड से, प्ले स्टोर से, और वहां पर जाकर के आप हिस्टोरिकल डेटा देखना शुरू करिए। हिस्टोरिकल डेटा में स्ट्रांग सपोर्ट रेजिस्टेंस ढूंढिए और जो भी सवाल इससे रिलेटेड है कमेंट बॉक्स में आके फटाफट लिख दीजिए। मैं अगले एपिसोड में उन्हीं सवालों के आपके जवाब दूंगा जिससे कि आपको क्लैरिटी हो जाए चार्ट ऑफ एक्सेस 1.0 के बारे में। उम्मीद करता हूं यह सीरीज आपको बहुत पसंद आ रही है। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का आनंद लेते रहिए और इंतजार करते रहिए इस सीरीज के अगले एपिसोड का।